आओ इस दरिंदे को जला दें, हिंदुओं का खून बह रहा है। इस तरह के हिंदू वर्चस्ववादी और मुसलमानों के खिलाफ दुष्प्रचार करके क्या मोदी सरकार 2024 लोकसभा चुनाव में 2002 के दंगे करवाना चाहती है? ये मैं नहीं कह रही, पब्लिक कह रही है। आपको बता दें कि चुनावों के बीच अंतर्राष्ट्रीय द गार्जियन अखबार ने बड़ा खुलासा किया है और जब से ये खुलासा हुआ है उसके बाद से तो बवाल मच गया है। आपको बता दें, द गार्जियन ने मोदी की तस्वीर लगाकर जो खुलासा किया है उसके बाद तो लोकसभा चुनाव भी पलट सकता है। तो सबसे पहली बात, द गार्जियन ने क्या खुलासा किया है और मोदी की तस्वीर लगाकर क्या छापा है, इस खबर को ध्यान से सुनेगा। उसके बाद इस पर पीएम मोदी ने क्या कहा है उस पर आते हैं। खबर आप देखिए द गार्जियन की। इस खबर में लिखा हुआ है कि revealed Meta approved political ads in India that incited violence, यानी कि मेटा ने सोशल मीडिया पर उन विज्ञापनों को अप्रूव किया है जिनसे हिंसा भड़क सकती है। और इसको किसने अप्रूव किया है ये जब मैं आपको बताऊंगी तो आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो खबर के अंदर जो लिखा है वो और भी ज्यादा चौंकाने वाला है, सुनेगा। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि the Facebook and Instagram owner Meta approved a series of AI manipulated political adverts during Indian election that spread disinformation and incited religious violence according to a report shared exclusive with the Guardian. तो गार्डियन को रिपोर्ट मिली है और इस रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि Facebook और इंस्टाग्राम ने उन विज्ञापनों को अप्रूव किया है जिसमें धार्मिक हिंसा भड़काने, विपक्ष के खिलाफ नफरत फैलाने और इसी के साथ एआई मैनिपुलेटेड झूठे विज्ञापन बनाए गए हैं, दुष्प्रचार किया जा रहा है। ये कोई और नहीं, Facebook और इंस्टाग्राम अप्रूव कर रहा है। तो किसके कहने पर अप्रूव कर रहा है, सवाल खड़ा होता है, क्योंकि जो विज्ञापन चलाए जा रहे हैं वो अपने आप में बेहद चौंकाने वाले हैं। इन विज्ञापनों में जो लिखा हुआ है उससे हिंसा तो क्या, दंगे भड़क सकते हैं। तो इन विज्ञापनों में ऐसा क्या लिखा हुआ है, ध्यान से सुनेगा। Facebook approved adverts containing known slur towards Muslim in India such as let's burn this vermin and Hindu blood is spilling, this invaders must be burned. तो आप देख सकते हैं ऐसे विज्ञापन चलाए जा रहे हैं जिसमें मुस्लिमों के खिलाफ नफरत फैलाई जा रही है और इसमें लिखा हुआ है कि चलो इस दरिंदे को जला देते हैं, हिंदुओं का खून बह रहा है, इन आक्रमणकारियों को जला देना चाहिए। और तो और ऐसे विज्ञापन चलाए जा रहे हैं जिसमें पाकिस्तानी झंडे के आगे विपक्षी नेता को खड़ा किया गया है और डिसइंफॉर्मेशन यानी कि गलत जानकारी फैलाई जा रही है कि विपक्ष इस बात को सपोर्ट करता है कि हिंदुओं को भारत से मिटा देना चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये द गार्डियन ने खुलासा किया है, चुनावों के बीच खुलासा किया है, सांतवे चरण की वोटिंग के ठीक पहले खुलासा किया है और बड़ा खुलासा किया है। जहां एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलसूत्र, मुजरा, मटन, मछली, घुसपैठिया, पाकिस्तानी ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले बयान देते हैं, वहीं दूसरी तरफ खबर निकलकर सामने आती है कि ऐसे विज्ञापन चलाए जा रहे हैं जिसमें हिंदू, मुस्लिम और दंगे फैलाने की कोशिश की जा रही है। ये हाल हो चुका है 2024 लोकसभा चुनाव का। इसीलिए आप देख सकते हैं कि जब ये खबर द गार्डियन ने चलाई है तो इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मार्क जुकरबर्ग की फोटो छापी गई है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। आपको बता दें, अभी अभी 2024 लोकसभा चुनाव के बीच जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घुसपैठिया और ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला बयान दिया था, तब भी विदेशी मीडिया ने खबरें चलाई और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस बयान की धज्जियां उड़ा दी। देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है, अल जजीरा की आप खबर दे सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है कि एंटी मुस्लिम स्पीच दी जा रही है और ये स्पीच प्रधानमंत्री की तरफ से दी जा रही है, नरेंद्र मोदी की तरफ से दी जा रही है। आप देख सकते हैं द न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी छापा है कि आखिर क्यों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों को घुसपैठिया कहा है। इसलिए कहा है क्योंकि वो कह सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके की हेडिंग चलाई जा रही है, लेकिन फिर भी शर्म है कि आती नहीं। द गार्डियन भी छाप चुका है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावों के बीच ऐसे भाषण दे रहे हैं जिससे तनाव फैला सकें। तो तनाव एक तरफ फैलाने की कोशिश की जा रही है, वहीं दूसरी तरफ तनाव फैलता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें, आज ही खबर निकलकर सामने आई कि एक फ्लाइट दिल्ली से वाराणसी जा रही थी। इसी इंडिगो की फ्लाइट में एक टिश्यू पेपर पाया गया और इस टिश्यू पेपर पर लिखा हुआ था कि इस फ्लाइट में बम है जो कि आधे घंटे में फटने वाला है। उसके बाद आनन फानन में जितने भी पैसेंजर थे उन्हें एग्जिट कराया गया। खबर मौजूद है, वीडियो मौजूद है, ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। पत्रकार हैं रणविजय सिंह, शेयर भी करते हैं और लिखते हैं कि दिल्ली से वाराणसी जा रही इंडिगो की फ्लाइट में बम होने की खबर मिली, इसके बाद यात्रिकों को निकाला गया है। चुनाव के बीच ऐसी धमकी लगातार मिल रही है, न जाने कौन डर का माहौल बनाने की कोशिश कर रहा है। तो जहां एक तरफ डर का माहौल बनाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं, खबरें ये भी निकलकर सामने आ रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के ठीक पहले लोग आपस में भिड़े जा रहे हैं, हत्यारा टहल रहा है और किसी की हत्या करना चाहता है। खबर मौजूद है, आप देख भी सकते हैं। देखिए, एबीपी की खबर है, ठीक एक दिन पहले खबर ये निकलकर सामने आई है और इस खबर में लिखा हुआ है कि पीएम मोदी की सभा से पहले मुठभेड़ से हक हड़कंप, हत्या की फिराक में थे आरोपी। तो आप देख सकते हैं ये हाल उत्तर प्रदेश का हो चुका है, जहां पर भारतीय जनता पार्टी की हालत कितनी खराब है ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो एक एक खबरें अपने आप में साफ करती हुई नजर आ रही हैं कि किस तरीके से राष्ट्रवादी लहर बनाई जा रही है। जहां एक तरफ राजनीतिक विश्लेषक से लेकर पत्रकारों ने यह दावा किया है कि इस बार अगर राष्ट्रवादी लहर नहीं हुई तो मोदी सरकार दोबारा रिपीट नहीं होगी। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि खबरें निकलकर सामने आई हैं कि किस तरीके से राष्ट्रवादी लहर को पैदा करने की कोशिश की जा रही है। और वैसे भी पूर्व राज्यपाल satypalmalik ने तो पहले ही कह दिया था कि ये मोदी सरकार है और ये चुनाव जीतने के लिए कुछ भी कर सकती है।
And he knows this. मुझे ये डर है कि ये कहीं कोई खुराफात ना करा दें, जिसे राम मंदिर पे कोई <clears throat> विस्फोट करा दें, किसी बीजेपी के आदमी को मरवा दें, इंपॉर्टेंट को, ऐसे काम करा सकते हैं। He is capable of that. जो पुलवामा करा सकता है वो कुछ भी करा सकता है।
तो सुना आपने, satypalmalik ने पहले ही कह दिया था कि अगर कुछ नहीं हुआ तो इस बार मोदी सरकार 2024 लोकसभा चुनाव जीत जाए, ऐसा नहीं हो सकता। ये लोग कुछ भी खुराफात करवा सकते हैं, ये लोग राम मंदिर पर अटैक करवा सकते हैं, किसी बीजेपी के नेता को मरवा सकते हैं, जो चुनाव जीतने के लिए पुलवामा करवा सकता है वो कुछ भी करवा सकता है। तो क्या ये कुछ भी करवाने की कोशिश की जा रही है? क्या दंगे भड़काने की कोशिश की जा रही है? क्या राष्ट्रवादी लहर पैदा करने के लिए मोदी सरकार इस हद तक गिर गई है कि ऐसे विज्ञापन चलवाए जा रहे हैं? तो क्या इसीलिए मोदी सरकार हड़बड़ा रही है और इतना बौखला रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयानों से लेकर विज्ञापनों में वो बौखलाहट निकलकर सामने आ रही है? तो फिलहाल इस खबर पर और 2024 लोकसभा चुनाव पर आपको क्या लगता है कि इस बार किसकी सरकार? इस सवाल के जवाब में जो भी आपकी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।